आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, प्रश्न दिया गया है कि दो समान आधार के शंकुओं के आयतनों का अनुपात आठ अनुपात सत्ताईस है, इसकी ऊंचाइयों का अनुपात याद कीजिए। ठीक है दोस्तों, कहा गया है कि यहाँ पे दो शंकु दिया हुआ है, मान लेते हैं कि ये हमारा एक शंकु है, ठीक है दोस्तों, और एक और शंकु है, दो शंकु हमें लेने के लिए बोला गया है। तो ये हमारा एक शंकु हो जाएगा, दो शंकु है, जिसका क्या बोला गया है कि समान आधार है। आधार समान है मतलब कि शंकु का आधार किस प्रकार का होता है, शंकु का आधार वृत्ताकार होता है, और जब वृत्त का आधार सेम होगा मतलब कि इसका जब पूछ कहा गया है कि आधार सेम होगा तो दोनों की त्रिज्या क्या होगी, बराबर होगी। अगर इस शंकु की त्रिज्या को हम आर मान लें तो इस शंकु का भी त्रिज्या क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। क्योंकि आधार हमें प्रश्न में दिया गया है कि दोनों का आधार क्या है, बराबर है। और यहाँ पे दिया हुआ है कि शंकु के आयतनों का अनुपात आठ दस आठ अनुपात टू आठ अनुपात सत्ताईस है, तो ऊंचाइयों का अनुपात मान लेते हैं कि इस शंकु का ऊंचाई एच वन है और इस शंकु का ऊंचाई एच टू है। ठीक है दोस्तों, ये एच वन है और इस शंकु का ऊंचाई एच टू है। तो दोनों का अगर आयतनों का अनुपात निकाले तो क्या हो जाएगा, शंकु का आयतन क्या होता है कि आयतनों का अनुपात लिखें, अनुपात, तो शंकु का आयतन क्या होता है एक बट्टे तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो एक बट्टे तीन पाई, चूंकि आर तो दोनों का बराबर है तो R square into H one बट्टे क्या हो जाएगा, इस शंकु का आयतन बट्टे इस शंकु का आयतन, यही हो जाएगा दोनों का अनुपात। तो क्या हो जाएगा एक बट्टे तीन पाई आर स्क्वायर इंटू इस शंकु का ऊंचाई कितना है एच टू, कटेगा पाई और पाई कटेगा, आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा। तो आयतनों का अनुपात क्या आ गया एच वन बट्टे एच टू। तो हमें <clears throat> यहाँ पे क्या दिया हुआ है, आयतनों का अनुपात दिया हुआ है कि आठ बट्टे कितना है सत्ताईस है, ये आठ बट्टे सत्ताईस है। तो इसकी ऊंचाइयों का अनुपात हमें ज्ञात करना है। तो ऊंचाई यहाँ पे क्या है एच वन बट्टे एच टू। तो ऊंचाइयों का अनुपात क्या आ गया दोस्तों, एच वन बट्टे एच टू को हम क्या लिख सकते हैं आठ बट्टे सत्ताईस। ठीक है, तो यही हमें प्रश्न में पूछा गया था कि ऊंचाइयों का अनुपात क्या होगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, यही हमारा प्रश्न का हल हो जाएगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।